नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रुचि। एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel Taste Ka Pitara में। आज हम बनाएंगे सेम की रेसिपी। इसे बनाना तो बहुत आसान है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग, लगती है, लेकिन इसको साफ़ करने में थोड़ा सा समय लगता है क्योंकि इसमें रेशे होते हैं। अगर आप इसे साफ़ नहीं करेंगे तो ये खाने में अच्छे नहीं लगते हैं। रेशे को निकालने के लिए हमें सेम को लेना है और उसके दोनों तरफ से तोड़ लेना है। तोड़ने पर उसमें से रेशे निकलते हैं। जैसे ये वाली जो सेम जो थी ये बहुत ही कच्ची थी, इसलिए इसमें रेशे नहीं हैं। जो नई सेम होगी उसमें रेशे नहीं होंगे और जो अभी मैंने ली है उसमें आप देख सकते हैं कि तोड़ने के बाद इस तरह से खींचने पर उसमें से रेशा निकलता है। इसी तरह से हम दोनों तरफ से तोड़कर रेशे को निकाल देंगे और बीच-बीच में भी इसे तोड़ेंगे। तोड़ते समय भी थोड़ा बहुत रेशा निकलता है, उसे भी इस तरह से निकाल देंगे। रेशा निकालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो ये बाद में मुंह में आता है और खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। रेशा इसी तरह से हमें सारी सेम से निकाल देना है और ये बहुत ही आसान होता है निकालना, बहुत मुश्किल नहीं होता है। यहाँ पर मैंने सारी सेम को साफ कर लिया है। उसके बाद एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पे, उसमें डाल देंगे सरसों का तेल एक टेबल स्पून। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। उसके बाद हम उसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा। जीरा कड़कने के बाद हम इसमें तड़का डालेंगे। तड़के में मैंने लिया है तीन से चार हरी मिर्च, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले लें। पाँच सात लहसुन की कलियाँ और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने छोटा-छोटा काटा हुआ है। इन सब चीज़ों को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, हल्का सा कलर चेंज होने के लिए। उसके बाद मैंने लिया है आलू। मैंने आलू को स्क्वायर शेप में काट लिया है, कुछ इस तरह से थोड़ा मोटे-मोटे टुकड़ों में। मैंने यहाँ पर तीन बड़े-बड़े आलू काटे थे, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से काट लें। मैंने आधा किलो सेम लिया था, इसलिए तीन बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं। अगर आपको आलू ज़्यादा अच्छे लगते हो तो आलू की मात्रा ज़्यादा रखें, लेकिन अगर आपको सेम का स्वाद चाहिए तो आप सेम की क्वांटिटी थोड़ा आलू से ज़्यादा रखें, क्योंकि सेम सिंक होता है पकने के बाद। आलू को डालने के बाद आलू को थोड़ा फ्राई करेंगे और ढक कर पकाएंगे थोड़ी देर के लिए, जब तक आलू पक ना जाए। सेम को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, आलू पकने में समय लगता है। आलू को पकाते हुए बीच-बीच में हम चला देंगे, नहीं तो आलू नीचे से जलने लगता है। जब आलू में इस तरह का नीचे से कलर आने लगे, जैसा कि आप देख सकते हैं हल्का सा कलर आने लगा है, इसका मतलब आलू हमारा लगभग पककर तैयार हो चुका है। आलू जब लगभग पक के तैयार हो तभी हमें सेम डाल देना है, इसे एकदम से नहीं पकाना है। आलू हमारा लगभग पक चुका है, बस थोड़ा सा ही बचा हुआ है पकने में, इसलिए इस स्टेज पर हम सेम ऐड कर देंगे। सेम ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, अगर आपको ज़रूरत हो तो। ये सिर्फ कलर के लिए है, एकदम से ज़रूरी चीज़ नहीं है। उसके बाद इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे।
थोड़ा सा फ्राई करने के बाद इसे हम ढक कर पकाएँगे धीमी आंच पर दो तीन मिनट के लिए। दो तीन मिनट पकाने के बाद हम ढक्कन खोलेंगे और इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। सेम को पकाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, दो तीन मिनट में ये लगभग पक जाती है, इसलिए अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर हमें लास्ट में ही ऐड करना है। टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से चलाएँगे और थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। टमाटर डालने के बाद ढक कर दो तीन मिनट के लिए उसे भी साथ में पका लेंगे, जिससे कि टमाटर का जो मॉइस्चर है वो छोड़ दे और सारी सब्ज़ी में फैल जाए, टमाटर गल भी जाए। टमाटर यहाँ पर गल चुका है, सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। आलू वगैरह भी अच्छे से पक चुके हैं। सेम का कलर आप देख सकते हैं कैसे चेंज हो चुका है, इसका मतलब सेम भी पक चुकी है। बहुत सारे लोग बहुत ऐसे सेम हरा हरा रहता है तभी बंद कर देते हैं पकाना, लेकिन तब वो कच्चा रहता है, हमारे यहाँ वैसा कोई नहीं खाता। जब सेम का कलर चेंज हो जाता है तब सेम पक जाती है। यहाँ पर हमारी सेम की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे रोटी, पराठे या फिर चावल के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको मेरी सेम की रेसिपी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। अगर पसंद आई हो
इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी, कि आपके घर में सेम की रेसिपी कैसे बनती है, आप ये भी शेयर कर सकते हैं। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.